What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमेशा की तरह bitcoin के बारे में। मार्केट से भी एक दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई है, उनको हम देखेंगे। साथ ही आईसीपी, मैटिक और माना, इन तीनों कॉइन्स को लेकर काफी डिमांड आ रही थी कि भैया इनके बारे में हमें बताइए। तो आज के इस वीडियो में हम इन तीनों को भी डिस्कस करने वाले हैं। तो अब जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो मस्ट आपको उसको ज्वाइन करना चाहिए। अगर आपको क्रिप्टो के रिगार्डिंग कोई भी अर्जेंट अपडेट्स, मार्केट में क्या हो रहा है, चार्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे, तो मस्ट आपको इसको ज्वाइन करना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं सेंटिमेंट के बारे में। यहां पर आप मार्केट का सेंटिमेंट देखोगे तो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के अकॉर्डिंग अभी मार्केट जो है वो एक्सट्रीम फियर से बाहर निकलकर फियर में आ चुका है, यानी कि हम धीरे धीरे एक्सट्रीम फियर से ग्रीड की तरफ मूव कर रहे हैं। और जब जब मार्केट में कुछ इस तरीके का एक रिवर्सल हमें सेंटिमेंट के अकॉर्डिंग देखने को मिलता है, जरूर से जो bitcoin या फिर जितने भी अल्टकॉइन्स की प्राइस है वो भी हमें उसी के अकॉर्डिंग मूव करती हुई दिखती है। तो यहां पर आप देख सकते हो कि अभी हम फियर या फिर मार्केट एक स्टेबल मूवमेंट कर रहा है। यहां पर अगर हम bitcoin की बात करें तो bitcoin जो है लगभग चार फरवरी से छह फरवरी तक एक साइडवेज मूवमेंट करता हुआ हमें दिख रहा था। और जब भी साइडवेज मूवमेंट होता है, सभी मेरे पुराने व्यूअर्स को पता है कि इस तरीके के ट्रेंड के अकॉर्डिंग जब भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन होता है तब हमें एक बड़ा अपसाइड या फिर डाउन ट्रेंड मूवमेंट भी देखने को मिलता है। तो आज है सोमवार, यानी कि मंडे है, और मंडे के दिन जनरली हमें वॉल्यूम और ब्रेकआउट देखने को मिल ही जाते हैं। अक्सर हमें ऐसा देखने को मिला है। अब जरूरी नहीं कि हर बार ही ऐसा होता हो, लेकिन ट्वेंटी एम ए ने इसको काफी अच्छा सपोर्ट दिया और इसका जो फाइनली हमें ब्रेकआउट देखने को मिल चुका है। अभी देखो जो मेन लेवल है ना इसके सामने, वो है फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास का। अगर ये भी ब्रेक हो जाता है तब हमें bitcoin की प्राइस लगभग चौवालीस हजार पांच सौ के लेवल के आसपास देखने को मिल सकती है। तो इस ब्रेकआउट के बाद में जितने भी मार्केट के बियर्स थे अब वो थोड़ा सा घबराने लगे कि भैया मार्केट को हम नीचे नहीं ले जा सके। बिकॉज देखो हमने पिछली बार भी जब हमने लास्ट बियर मार्केट देखा था आई थिंक जून के टाइम पे, तब काफी लोग सोच रहे थे कि bitcoin की प्राइस चौवालीस हजार की बॉटम जरूर से लगाएगी, बट उसने ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन के आसपास ही मूवमेंट करके छलांग लगा दी ऊपर की साइड। तो कुछ इस तरीके का माहौल भी हमें इस बार भी देखने को मिला कि लोग थर्टी थाउजेंड का इंतजार कर रहे थे, लेकिन bitcoin ने फाइनली हमें थर्टी टू थाउजेंड का एक बॉटम लगाने के बाद में bitcoin ने रिवर्सल ले ही लिया। बात करें अगर कुछ डेटा के बारे में तो crypto derivatives data signals improving investor sentiment and a possible trend reversal. तो यहां पे क्या हो रहा है कि जो डेरिवेटिव डेटा है, आपको मैंने बताया था कि शॉर्ट के कॉल अभी ज्यादा लिए जा रहे हैं, यानी कि शॉर्ट जो है अभी मार्केट में हमें ज्यादा देखने को मिल रही है कि कई लोग जो है ऑप्शन Trading की बात करें, फ्यूचर एंड ऑप्शन में फ्यूचर की बात करें तो पुट के ऊपर काफी ऑर्डर्स लगे हुए थे। मार्केट को नीचे जाने के बारे में काफी लोग सोच रहे थे, या फिर जिन्होंने पुट के ऑर्डर लिए थे भैया वो तो गए काम से। तो यहाँ पर हमें एक डेरिवेटिव डेटा है जो सिग्नल से अभी इंप्रूव होता हुआ, जो investors का सेंटिमेंट है वो भी अभी इंप्रूव होता हुआ दिख रहा है, जिससे कि एक ट्रेंड रिवर्सल की चांसेस अभी यहां से हमें देखने को मिल रही है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये भी मार्केट से निकल के आई है कि Russian government to present regulatory scenario for crypto currency within a week. पहले हमें अपडेट ये देखने को मिल रही थी कि जो रशियन सेंट्रल बैंक है वो क्रिप्टो करेंसी को बैन करना चाहता है, बैन करने के ऊपर बात कर रहा है। फिर एक अपडेट निकल के आई कि भैया रशियन गवर्नमेंट ने साफ कह दिया है जो वहाँ के मिनिस्टर्स वगैरह हैं, जो वहाँ के पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं, उन्होंने कहा है कि देखो क्रिप्टो को हम बैन नहीं होने देंगे, ना ही क्रिप्टो के ऊपर कोई बैन होने वाला है। तो पॉजिटिव हमें अपडेट्स पहले देखने को मिल चुकी थी, लेकिन अभी एक अपडेट और आ रही है कि जो रशियन गवर्नमेंट है वो जल्द ही क्रिप्टो के ऊपर रेगुलेशन ला सकती है। कुछ रेगुलेटरी सिनेरियो अभी देखने को मिल रहे हैं और इसी वीक के अंदर हमें रेगुलेशन से संबंधित और कोई बड़ी अपडेट रशिया से आती हुई दिख सकती है। तो ये भी एक काफी पॉजिटिव अपडेट थी जिसने पहले मार्केट में काफी बड़ा पैनिक क्रिएट करा था, जिसने मार्केट को डंप भी कराया था। मतलब जो मेन फंडामेंटल न्यूज अपडेट्स थी जिनकी वजह से मार्केट ने डंप लिया था, उनके पीछे, उस डंप के पीछे एक रीजन ये भी था रशियन न्यूज अपडेट। तो एक पॉजिटिव अपडेट मार्केट से निकल के आई है, तो इसका इंपैक्ट भी हमें पॉजिटिव ही अभी मार्केट पर देखने को मिल रहा है। साथ ही अगर आप टॉप फाइव कॉइन्स के बारे में जानना चाहते हो तो देखो देखो कॉइन टेलीग्राफ वाले जो हैं वो अपने एनालिस्टों की एक लिस्ट जारी करते हैं, जिनमें उनके जो बड़े एनालिस्ट होते हैं वो आपको बताते हैं कि इस हफ्ते किन कॉइन्स में आपको एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो बीटीसी, ईथर, नियर, माना, लियो, तो इन पर आपको नजर रखनी है, इनमें एक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें आईसीपी के बारे में, आईसीपी के बारे में अगर हम बात करें तो आईसीपी के बारे में हमने जब लास्ट बात करी थी तब लगभग इसी हम साइडवेज मूवमेंट के बारे में बात कर रहे थे। देखो यहां पर इसने एक बॉटम लगाया है और यही इसका बॉटम यहां पर हो सकता है। इसके नीचे मैंने कोई भी सपोर्ट लेवल नहीं बनाया था। तो यहां से हम देख सकते हैं कि आईसीपी ने एक काफी अच्छा ब्रेकआउट हमें दिया, क्योंकि मार्केट अभी पूरा ही रिकवर कर रहा है, यानी कि जितने भी अल्टकॉइन है, मेजर अल्टकॉइन है, उनमें रिकवरी आपको देखने को मिल रही है। तो पॉसिबल टारगेट्स की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर एक काफी अच्छा इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है लगभग 24 यूएसडीटी के आसपास का। अगर इसको ब्रेकआउट कर देता है तब हम इजीली 28 तक जा सकते हैं। और अल्टीमेटली जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, जिसके बारे में मैं आपको काफी बार बता चुका हूं, वो है 37 का, क्योंकि ये ये पूरा पुराना चार्ट है। इसको अगर आप देखोगे ना, ये पूरा पुराना चार्ट है जिसके बारे में हम काफी हफ्तों से डिस्कस करते आ रहे हैं। तो ये वाला जो जोन था ना, ये वाला, ठीक है, ये पूरा था बाइंग जोन जो कि टूट चुका था। तो अब इसके लिए ये एक रेजिस्टेंस जोन बन चुका है। तो अगर इसको हम ब्रेकआउट कर देते हैं तब हम ऊपर की तरफ जरूर से मूव कर सकते हैं। बात करें अगर दोस्तों मैटिक के बारे में, तो मैटिक यहां पर एक डबल बॉटम हमें बनाता हुआ दिख रहा है। तो डबल बॉटम के अकॉर्डिंग इसकी जो नेक लाइन है, अगर हम इसकी नेक लाइन बनाए तो यहां से यहां तक की एक नेक लाइन बनती है और यहां पर एक हमें कंफर्मेशन तो मिल ही चुका है लगभग लगभग, और यहां से एक ब्रेकआउट हुआ और ये जो एक काफी अच्छा बाइंग जोन था जो कि अब रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। वो कहते हैं ना कि जो बाइंग जोन होते हैं वही रेजिस्टेंस जोन बन जाते हैं, जो सपोर्ट होते हैं वही रेजिस्टेंस बन जाते हैं। तो कुछ इसी तरीके से अभी ये इसका रेजिस्टेंस जोन है, अगर इसको ब्रेकआउट करेगा तो हम नेक्स्ट इस जोन में मैटिक को एंटर करते हुए देखेंगे। साथ ही अगर बात करें माना के बारे में, तो माना ने काफी लोगों को तगड़ा प्रॉफिट दे दिया है। लगभग 21 जनवरी का एक बॉटम लगाने के बाद से ही ये देखो एक ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा है। यहां से अगर मैं देखूं तो लगभग लगभग इसने 103% तक का प्रॉफिट लगभग डबल कर दिया पैसा कुछ ही दिनों के अंदर, पूरा महीना भी नहीं हुआ है अभी तक। तो ये ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, पॉसिबल आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये इसके मेन रेजिस्टेंस लेवल है जो कि है लगभग 3.42 का। यहां से अगर इसको रिजेक्शन मिलती है तो वापस से ये इस ट्रेंड लाइन पर एक सपोर्ट बना सकता है और अल्टीमेटली अभी इसके लिए 2.75 का एक काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा। तो यहां पर ये इसके पॉसिबल टारगेट्स है। अगर बात करें क्यों इसमें इतनी रैली देखने को मिल रही है, तो रैली के कुछ मेन रीजंस बताए गए हैं। पहला रीजन तो ये है कि इन्होंने एक प्रोटोटाइप मोबाइल ऐप का अनाउंसमेंट किया है जो कि इंप्रूवमेंट करेगा प्ले एक्सपीरियंस को, साथ ही greater utility of NFT and protocol enhancement. तो मोबाइल एप्लीकेशन के डेवलपमेंट के बाद में काफी लोगों का इसमें इंटरेस्ट आया। साथ ही another reason for the rally is interest and involvement seen by celebrities and influencers. इसके अलावा काफी कंपनीज के भी आपने नाम सुना होगा जो कि अभी डिसेंट्रलैंड के साथ पार्टनरशिप कर रही है। तो देखो, एक तो इन्फ्लुएंसर्स प्लस जो सेलिब्रिटीज हैं, इसके अलावा जो वीसीज है उनका इंटरेस्ट अभी डिसेंट्रलैंड में आ रहा है, माना के अंदर आ रहा है, इसलिए इसमें काफी अच्छा हमें अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो ये बाइंग लेवल्स हो गए और मैटिक और आईसीपी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। बस मार्केट में इतना ही था, कुछ अभी खास न्यूज अपडेट्स आ नहीं रही है और जैसे ही कोई खास न्यूज अपडेट आएगी मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। तो मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।